हम सभी को मौन्जून से बड़ी उमीद है क्योंकि कई राजय भीशन गर्मी की चपेट में है टेंपरेचर 40 से शुरू होकर 50 या इस से उपर तक जा रहा है इस दोरान प्रचंड गर्मी से ज्यादा ना सही कुछ हद तक रहा दिलाने वाली तस्वीरे जरूर सामने आई हैं कहीं गर्मी के प्रकोप से बचाने का जोगार त्यार किया जा रहा है तो कहीं जंगली जानवरों को चिल्चलाती गर्मी से रहा दिलाने की कोशिश में जारी है एक तिरफ केरल में मानसून लगभग दस्तक दे चुका है दूसी तरफ प्रचन्द गर्मी जेल रहा देश का एक बड़ा भाग मानसून के आने तक कुछ ऐसी जुगत लगा रहा है जिससे जल्ती जुपती गर्मी से इंसान ही नहीं बलकि जानवरों को भी कुछ राहत बिल पाए तो चलिए इस मिशन बीट दहीट की कुछ तस्वीरें आपको दिखाते हैं सबसे पहली तस्वीर एंदबाज से जहां आजकल घर से निकलना किसी मैदाने जंग में निकलने जैसा ही है उपर से गाड़ी से सफर करते ही ट्राफिक लाइट पर खड़े हैं तो ये गर्मी जुलसा दे रही है इसके ही एहमदबाज शहर की यातयात पुलिस ने कुछ ऐसे ग्रीन नेट लगाए है बेशक ट्राफिक लाइट पर लगाई ये ग्रीन नेट सीधे पड़ रहे सूरज के ताप से लोगों को कुछ हद तक बचा भी रही है ग्रीन सिगनल का इंदिजार कर रहे लोगों के अनुसार ट्राफिक लाइट पर ग्रीन नेट लगाना एक सरहानिय कदम है बहुत अच्छी कामगिरी है इससे लोगों को काफी रहत मिल रही है और ऐसे अरजगा होना चीए अच्छा लग रहा है और रूप में लगती है जो भी कामगिया अच्छा किया हुआ है बहुत तकलिफ होती थी पहले व्यवस्ता हो गई है तो बहुत बढ़िया हो गया है इसलिए अच्छा है जो भी जिसने भी किया है वो सरान ही है काम किया है मिशिन बीट दे हीट देश में कई जगह वनने जीवों के लिए भी चलाय जा रहा है दस्वीर हरिद्वार के राजा जी नैशनल पाक की है जहां हातियों के अलावा दूसरे बेजुबानों को गर्मी के फ्रकोप से बचाने के लिए मोती चूर और कांसरो रेंज में करीब 47 पुराने वाटर होल्स को सुधारा गया और करीब 5 बड़े जलाशे बनाए भी गए जिन में भरे जा रहे पानी में हाथी जैसे जानवर नकेवल गर्मी से राहत पा रही है बलकि उसे पीकर इस चुपती जलती गर्मी में अपनी प्यास भी बुजा पा रही है कुछ अस्थानों पर कच्चे वाटर होल बनाए गए हैं जिसके लिए बाहर से पानी लाया जा रहा है जो पुराने वाटर होल पक्के वाटर होल है उन पर पानी निरंदर पानी उन बेव डाला जा रहा है ताकि वन्ने जिवों को प्रशुपक्षियों को पानी मिल सके ऐसे चेतर जहां पर हमारे पॉराने पानी के सोर्स हैं जलसुरोत हैं उनका जिर्णों द्वार किया गया है यूपी के कानपूर में तो 47 से 48 डिग्री तापमान लोगों को जुलसा रहा है ऐसे में किवरी नगर सबस्टेशन के अलावा कई कंजिस्टिट जगहों पर ट्रांसफॉर्मर में विजली सप्लाई का लोड और गर्मी का अत्यादिक दबाव होने से खराबी आ रही है यहां तपते ट्रांसफॉर्मर्मर्स को बीच बीच में एक्जास्ट फैन, कूलर और पानी की बॉच्छार का ठंडा किया जा रहा है हालंकि आस्मान से बरस रहे अंगारों के बीच राजिस्थान के धौलपूर में बादलों ने बुढ़वार शाम होते होते छिड़काव कर ही दिया जिससे तापमान में हलकी फुल की गिरावट दर्च की गई यहां मंगलवार तक तापमान 48.6 डिग्री सेल्सियस था पूरा धौलपूर ही भट्टी की तरह तप रहा था पूलर पंखे एसी ने तो मानो इस चिलचलाती गर्मी के आगे सरेंदर ही कर दिया लेकिन बुदवार शाम तक गर्म हवा का रुप बदला बारिश और हवाएं चलने से धौलपूर की धर्टी का टेंपरेचर 47.3 डिग्री पर पहुँच गया जिसे यहां के बाशिंदों ने राहत की सास ली फिलाल तो भीशन गर्मी से आज इस आए लोग बेसबरी से मानसून की बाट जोहरे हैं जो केरल में लगबग पहुँच चुका है लेकिन देश के उन तपते इलाकों तक मानसून पहुँचने में वक्त लगेगा ऐसे में छिटपुट बारिश कुछ राहत दे सकती है मगर इस बेतहाश अपड़ रही गर्मी और लू के थपेडों से बचाओ का जुगार ही एक मात्र बेहितर रास्ता है हरिद्वार से मुदित अक्रवाल, कानपूर से रंजाई सिंग और धौलपूर से उमेश मिश्रा के साथ ब्योरो रिपोर्ट, गुड डिस टुडे